नमस्कार दोस्तों, एक वर फिस स्वागत है आपका EP Classics के इस न्यू वीडियो है तो आज का वीडियो हम कंटिन्यू करेंगे, Model Task Paper, Next वाला तो पहला question हिंदी से है, कि सब्द की न्यूनतम एकाई क्या कहलाती है इसका आप लोगों को very short में answer लिखना है, one-liner answer है जसा कि आप लोगों को पता है कि किस टाइब के questions आएंगे और किस टाइब के आपको answer लिखने है सब्द की न्यूनतम एकाई क्या कहलाती है, इसका answer है वर्ण अगला question, कंट वर्ग के बेंजन कौन-कौन से है ऐसे कौन से बेंजन है, जो कंट वर्ग के अंतरगात आते है तो आपको बता दूँ कि ऐसे कौन-कौन से बेंजन है यह आपके जो बेंजन है या कोई कंट वर्ग में आते है अगला question, वहाँ दुहनी का उचारन स्थान क्या है इस ध्वनी का उचारण इस्थान क्या है? तालव अगला प्रश्न सर्व नाम कितने प्रकार के होते हैं? तो इसका अंसर सभी लोगों को पता है तो इसका अंसर है छे सर्व नाम जो है वो छे प्रकार के होते हैं अगला प्रशन देखते हैं कि हिंदी में वाच के कितने भेद हैं हिंदी में वाच के कितने भेद होते हैं हिंदी में वाच के तीन भेद होते हैं कितने भेद होते हैं दोस्तों तीन और कौन-कौन से होते हैं कर्त वाच, कर्म वाच और भाव वाच ये तीन भेद होते हैं और मैंने यहाँ पे उपर वाले प्रस्ण बताया है कि सर्वनाम के कितने भेद होते हैं सर्वनाम के छे भेद होते हैं वो मैं आपको नाम बता देता हूँ पहला भाग होता है पुरुस वाचक दूसरा निश्चर वाचक तीसरा अनिश्चे वाचर चौथा संबंध वाचर पाचमा प्रस्ण वाचर और छटा होता है निजवाचर तो ये अभी तक के हिंदी के 5 प्रस्ण थे जो हम लोगों ने कंप्लीट किये हैं और आगे प्रस्ण हम देखते हैं तो बढ़ते हैं डेक्स प्रस्ण पर संबंध कारक का चिन कौन सा होता है तो संबंध कारक का चिन कौन सा होता है संबंध कारक का चिन क्या होता है आपनों को पता ही होगा का, खी और के ये संबंध कारक के चिन होते है अगला प्रस्ण मूर्द का संदी विच्छेद कीजिए मूर्द का संदी विच्छेद क्या होगा ये संदी विच्छेद और कारक पर थोड़ा ज़्यादा धान जिया संदी विच्छेद के 2-3% आने की उम्मीद है तो संदी विच्छेद में इसमें जो संदी विच्छेद होगा वो होगा मूँ और धन उर्थ ये इसका संदी विच्छेद हो जाएगा और इसमें जो होगी वो होगी दीर, माफ कीज़ेगा दीर खिस्वर संदी कौन सी स्वर संदी होगी? दीर के स्वर संदी आप देखते हैं अगला प्रश्म give the correct part of speech of the underlined word तो जो underlined word है it is a unique book ईसका correct part of speech लिखना है तो इसका part of speech क्या हो जाएगा adjective adjective इसका part of speech होगा देखते हैं अगला प्रश्म transform the following sentence by using to इस sentence को C is over anexus for the safety of our son इस sentence जो है इसको आपको transform करना ला rewrite करना है जिसमें आप to का इस्तवाल कर पाए कल हमने आपको प्रस्ण बताया था जिसमें आपको to हटाना था और आज हमने प्रस्ण लिया है जिसमें आपको to use करना है तो इसका क्या सब लिखेंगे हम लिखेंगे हम C is over anexus को हम लोग लिख सकते हैं यहां पर to anexus ठीक है to anexus for the safety of her son बाकी का sentence पूरा यहीं पर आ जाएगा for the safety of her son C is to anexus over anexus को हम लोग to anexus में चेंज कर देंगे आगला प्राशन देखते हैं word opposite in meaning of atheist atheist का ऐसा word लिखना है जो इसका meaning उल्टा हो atheist का तो atheist का उल्टा क्या होगा believer b-e-l-i-e-v-e-r believer believer इसका उल्टा सब्द हो जाएगा आगला प्राशन देखते हैं word similar in meaning of industrious industrious सब्द का जो similar meaning का सब्द हो वो लिखे तो industrious का जो same meaning अमबर्ट होगा वो क्या हो जाएगा diligent इसका meaning क्या हो जाएगा लिख देता हूँ मैं आपे diligent diligent दोस्तों जासा कि अभी हमने आपको बताया कि कि इस इस परिक्षा में आपको कैसे पास होना है कौन कौन से टॉपिक को अब ज्यादा cover up करें ज्यादा ध्यान दे तो उसी के इसाफ से हमने यह अपना model person पर चेंज की हैं हम उन सब्जेक्ट्स के questions ज्यादा इसमें हमने लखें ताकि आप लोग को उन सब्जेक्स की तयारी अच्छे से हो अब देखते हैं अगला question कि give the appropriate synonym of word opulent opulent का appropriate synonym लिखना है आपको तो और अपूलेंट का synonym क्या होगा अपूलेंट का वेल्दी डब्लू ए ए ल पी एच वाई यह इसका अपूलेंट का synonym हो जाएगा वेल्दी अगला question देखते हैं कि अस धातु का लट लकार उत्तम पुरुस बहुचन के बहुचन में क्या रूप होगा अस धातु का कौन से अस धातु का लट लकार उत्तम पुरुस और बहुचन लट लकार में उत्तम पुरुस और बहुचन तो इसका वर्ड होगा स्मा ठीक है दोस्तों चलिए अब आगे देखते हैं कि गंधातु का लंग लकार उत्तम पुरुस बहुचन में क्या होगा देखिए यहां पे थी यहां पे है लंग लकार, दोनों लकारे अलग-अलग हैं, तो गंधात का लंग लकार में क्या हो जाएगा, इसका आगच्छामा, यह इसका लंग लकार में उत्तों पुरुष में बहु बचन रूप हो जाएगा, आगच्छामा, अगला प्रशन देखते हैं, नमन सब्द का संदी विछेत, सुरी, माफ कीजेगा, नयन सब्द का संदी विछेत क्या होगा? इसका क्या सब्द होगा? ने धन अन. अगला ब्रशन, बहुदका में कौन सी संदी है? बहुदका में कौन सी संदी है? बहुदका. ठीक है, तो इसमें कौन सी संदी आपको दीख हिस्वर संधी दीर की संधी हो गई अगला गुश्च дов Val north विवक्ति वचन है कौनसा विवक्ति वचण यहां पे है कौन सा यहां पर होगा कौन र aboard वक्ति वचन है ठीड़ तो इसका है को पहले इसम्हांसी विवक्ती है और बचन है दो प्रस्ण है इसमें कौन सा बिवक्ति है और बचन है तो बिवक्ति गुहन में कौन सी हो गई तरतिया तरतिया आपकी बिवक्ति हो गई और बचन क्या हो गया एक बचन एक बचन तो इसमें हो गई तरतिया एक बचन बिवक्ति हो गई चलिए देखते हैं अब उमीद करता हूँ कि इसका अंसर सभी को पता होगा तो ऐसा ही पद्धती में बेग का मात्र क्या होता है आपको पता है मीटर पर सेकेंड ठीक है दोस्तो आगला प्रशन देखना हो Plaster of Paris का रसायनिक सूत्र लिखे काफी आसान प्रशन है और काफी कामन प्रश्चन है लेकिन फिर भी देखे बरिच्छा में ये कहीं नहीं लिखा किस लेविल का रहा लेकिन मेरा जो मीध है कि प्रशन जो होंगे वो सिंपल और थोड़े से हार्ड मिक्स अप होंगे तो इसलिए हम कि ऐसा नहीं कर सकते कि सारे हार्ड प्रस नहीं रखे तो इसलिए हमने कुछ संपल प्रसनों को भी मौडल प्रस्ट में अपने सामिल किया है तो इसलिए में क्वेश्चन है ये प्लास्टर आफ पेरिस का रसायनिक सूत्र लिखे तो plaster of Paris का आपको पता ही है क्या होता है CASO4 और 2H2 और दोस्तों हमने आपको अपनी वीडियो में पता है कि आप अलुसूत्य सब का जरूर एक बार याद रखें कम से कम 20 जो आपकी जो periodic table होती है उसमें कम से कम एक से लेके 20-30 तक के सब के आपके याद होने चीए वेट क्या होते है ठीक है क्योंकि अलुभार भी पुछे जा सकते है अगला प्रशन देखते है विटामिन B1 की कमी से कौन सा रोग हो जाता है ये तो बहुती सिंपल प्रशन है और सभी को पता ही होगा इसका है बेरी-बेरी बेरी-बेरी रोग होता है विटामिन B की कमी से अगला प्रशन काफी चर्चित इंसलिन का प्रियोग किस बीमारी के लिए किया जाता है ये बीमारी भी काफी फैल रही है आजकर मद्व में मद्व में में इंसलिन का यूज किया जाता है अब देखते हैं अगला परशन ग्रह किस प्रकार के पत्थ पर सूर का चक्कर लगाते हैं जो आपको पता है कि सोलर सिस्टम जो मारा होता है उसमें सूर के चक्कर लगाते हैं चाव तरफ सभी ग्रह तो किस प्रकार का होता है वो दीर युँ ब्रत्तकार होता है युँ अगला प्रशन शरवादिक लवडिय सागर कौन सा है इसा कौन सागर है जो सबस्यादा लवडिय सागर कहला जाता है उसका नाम है लाल सागर अगला प्रशन डंकन पास कहां अभियस्ते थे कौन सा पास काफी लोग उने सुना होगा काफी लोग भूमने भी गाई होंगे तो मैं उसका बता जता हूँ जो डंकन पास है वो आपका दक्षणी अंडमान तथा छोटा अंडमान के मत्य होग इस्ते थे चलिए अगला प्रशन देखते हैं कि किस वाइसराय ने बंगाल का बिभाजन 1905 इसपी में किया था तो किस वाइसराय ने किया था उसका नाम था लॉड करजन क्या नाम था दोस्तों लॉड करजन लॉड करजन वाइसराय था उसने बंगाल का बिभाजन 1905 में किया था चलिए देखते हैं अगला प्रशन वेदो की और लोटो ये का नारा किस ने दिया था लब ये नारा किस ने दिया था कि वेदो की और लोटो तो इसका अंसर है स्वामी दयानन्द सरसती स्वामी दयानन्द सरसती ने ये नारा दिया था हमको कि वेदो की और लोटो अगला प्रशन समाज को परिभासित कीजिए तो समाज को परिभासित सिक्षण को असल से ये प्रशन है तो मैं इसमें बताना चाहूंगा कि Giddings के अंसर समाद स्वयम एक संघ है संघठन है, अब चारिक संबंदों का पुंज है जिसमे सरयोग दिने पर व्यत्ती परसपर संबंदित होते हैं यह इसका औनसर है आप इसको THERE लिक सकते हैं कि Giddings के अंसर समाद स्वयम एक संघ है संगठन है अपचारिक सब्बंदों का पुंज है तो यह बहुरी वैरी शॉर्ट टाइप आंसर अपका हो जाएगा सुख्ष पूर्ष सिख्षण के जनदाता कौन है सूख्ष पूर्ष सिख्षण के जनदाता कौन है इनको माना जाता है इसका जनदाता माना जाता है अगला पूर्ष पी मौस्ट कारकम क्या है पी मोस्ट कारक्रम क्या है यह आप से पुछा गया है इसकी फुल फॉर्म नहीं पूछी गई है इसका पुछा गया कारक्रम है क्या तो मैं दोनों चीज बताऊंगा इसकी फुल फॉर्म भी बताऊंगा और कारक्रम भी बताऊंगा तो पी मोस्ट की जो फुल फॉर्म होती है वह होती है program of mass orientation of school teachers यह इसकी full form होती है और कारिकरम होता क्या है इस कारिकरम का जो मुख्यों देश है वो school अध्याबों के बिस्तरत एवं सघन पर सिक्षण की बिवस्ता करना होते है अर्वा प्रशन थार्ण डाइक के ततपर्था सिध्धान से आप क्या समझते हैं तो थार्ण डाइक जो सीखना का ततपर्था सिध्धान है इस नियम से सिर्फ एक ही समझा वाला चीज इससे निकल के सामने आती है कि कारिकरने के लिए तयार रहना ततपर्ता यहां पर सब्द है ततपर्ता तो इसका जो सिध्धान को नहीं दिया तह diya दान काल करने की लिए तयार रहना यह नियम सीखने वालों को अधिगम depend कृक्रियां के लिए तैयार करता है ठीक है दोस्तो हाला प्रिसम देखते हैं बाल मनुमिज्ञान से आप क्या समझते हैं तो बाल मनुमिज्ञान से आप क्या समझते हैं तो बाल मनुमिज्ञान से आप क्या समझते हैं बालक का मन समझते हैं मतलब बालक के ब्योहार का अध्यान हुआ है तो इसके लिख सकते हैं बही बालक के बिखार का अध्यान अगला प्रशन देखते हैं राश्पती रामनात कोविन्द ने किस राज्ज में माता अमरता नंदमई मटकी परियोजना जीव अमरतम का सुवारम किया है कौन सी परियोजना थी? जीव अमरतम ये एक परियोजना थी जो हमारे राश्टपती रामनात कोविन ने अभी स्टार्ट की थी तो ये किस राज्च में की थी ये करेंट अफेर्ट का question है तो इसका जो आंसर है वो है केरल केरल में उन्होंने इस जीव अमरतम नाम की जो परियोजना थी उसका सुवारम किया था अगला प्रशन देखते हैं केरल सरकार ने 18 सितंबर 2017 को किसे ससस्त्र सीमा बल मतलब SSB का महान देजिसर नियुक्त किया था 18 सितंबर 2017 को तो किसको किया था रजनीकांद मिस्रा रजनीकांद मिस्रा को नियुत किया था अगला प्रशन अनुच्छे 35A का संबंद की स्राजिसे हैं ये क्वेस्चन सभी को पता होगा क्योंकि इस पे अभी हाली में बहुत सारी चर्चाएं भी हूठी थी आपने समाचार पत्रों के माध्यम से और न्यूज चैनल के माध्यम से सुनाई होगा तो इसका जो संबंध है पहते से वो है जंबू कस्मीर से जंबू कस्मीर से अगला प्रशन देखते हैं कि जुलाई 2017 में किस भारतिये खिलाडी ने ACI Snooker Championship का किताब जीता है जुलाई 2017 में किस ने Snooker Championship तो इसका अंसर है पंकज अडवानी ने जीता था अगला प्रशन देखते हैं भारत और चीन के मध्य किसी स्थान को लेकर विवाद है काफी चर्चित विवाद है और काफी ज़्यादा न्यू चैनलों में उठा था ये विवाद तो एक किसका अंसर तो पता ही होगा डोकलाम जिसको हम लोग डोकलाम विवाद भी बोलते हैं डोकलाम विवाद अगला प्रशन चैंपियन्स क्रिकेट ट्रॉफी 2017 किताब की इस देश ने जीता है तो इसका अंसर क्या है दोस्तो पाकिस्तान और किसको हराया था भारत को संगहाई संगठन का सिख़र सम्मेलच जूल 2017 में کिस सहर में संपन हुआ था तो किस सहर में हुआ था इसका अंसर है अस्ताना अरला प्रशन देखते हैं हाली में किसे पीजी-चंदरा-पुरुषकार से सम्मानित किया गया है PC चंद्रा पुरुस्कार से हाली में किसे समानित किया गया है कैलास सत्य आर्थी को कैलास सत्य आर्थी ठीक है दोस्तों चलिए अगला प्रशन देखते हैं OER क्या है Open Educational Resource ये है इसकी फुल फॉर्म और ये OER जो है ये है क्या सभी को निसुल्क मतलब चीज़े निसुल्क जो किता में है वो उपलत कराती है और इसमें बदले Digital साधन जो होते हैं Digital मात्यम की थरो ये आधिकम तो था हम संदान में सायक सामेकिरी जोजने भी होती है उसको पलंट कराते हैं थरस्टन द्वारा प्रतिपादित अभिव्रक्टि की परिभासा लखिए तो धर्स्टन दोर पिद्वाद या अध्यत की परिवासा मैं पता देता हूँ उन्होंने जो परिवासा दी थी वो ये दी थी कि अभिवेश्ट किसी पिसिष्ट प्रक्रण या बात के प्रति ये है इसकी परिवासा अगला प्रशन मूल परक्रण सिक्षा की क्यों आवस्टा होती है तो मूल परक्रण सिक्षा की आवस्टा पढ़ती है तो ये ही इसका आंसर है अगला प्रशन देखते है प्रशन नमर 43 हमने दोस्तों कुछ प्रशन बढ़ाए है क्योंकि और भी टॉपिक्स कवर करने हैं आपनों की तैयारी थोड़ा जदी से हो इसलिए हमने प्रशन बढ़ा लिए पहले हम 40 लाते थे और आज 45 कॉस्टेंस हमने एक्लूट किये है ब्यवसाइक आच्राण नीती में बौधिक ज्ञान संपधा के नीती सास्तर से आप क्या समस्ते है तो इसका जो नीत का जो प्रणुक सिधानत होता है वो हता है सच चरित्रा बस्तू परक्ता गोपनियता, सक्षंता, उत्तरदायित, इमानदारी, नेतर, आदि अगला प्रशन देखते हैं कि संबिधान के किस अनुच्छेत संक्ला में समानता का अधिकार रूपी लोगतांतरिक मूल्य आते है संबिधान के किस अनुच्छेत संक्ला तो अनुच्छेत में कहां से आते हैं 12 से 18 12 से 18 में ये सब आते हैं अगला प्रशन राष्टी एक्ता से आप क्या समझते हैं राष्टी एक्ता से आप क्या समझते हैं तो आज इस वीडियो के लिए इतना ही और ये वीडियो जो हम बनाते हैं वो डेली साम 4 वजे अपलोड करते हैं तो आप लोग देख सकते हैं और अगर कोई सुझा हो तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में अवस्त लिखिएगा और अधिक से दिक लाइक और सब्सक्राइब पहुच ली और हमें भी थोड़ा मोटिवेशन मिलता है तो इस वीडियो के लिए इतना ही थैंक्स फॉर वाचिंग